हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है ONGC की तरफ से, oil and natural gas corporation limited की तरफ से यहाँ पे बहुत अच्छी Recruitment निकाली गई है। तो यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है और अपने को कैसे अप्लाई करना है स्टेप बाय स्टेप, पूरा का पूरा प्रोसेस मैं आपको वीडियो के अंदर बताऊंगा डिटेलिंग के अंदर। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है एक्चुअली। तो पहली बात ये आती है कि अगर आप कि इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। दूसरी बात ये आती है कि यहाँ पे सबसे बढ़िया है कि दो हज़ार जो बाईस वाले कैंडिडेट हैं, जो मेरे भाई बहन बोलते रहते हैं कि यार मेरे लिए वैकेंसी लेके आइए सर, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका बैच 2022 का है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं और 2022 से पहले का बैच है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस यहाँ पर रिक्वायर्ड नहीं है। सबसे बढ़िया बात ये भी आती है कि यहाँ पे कोई आपका एग्जाम नहीं होने वाला, ठीक है। आपके जितने भी मार्क्स बने हैं उसके बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होगा और यहाँ पे कोई इसका जो एप्लीकेशन फ़ीस है कोई एक रुपया भी आपको यहाँ पे पे नहीं करना, फ्री का ये फॉर्म रहने वाला है, ठीक है। अब कैसे सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा पूरा डिटेलिंग में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप या लिंक्डइन ज्वाइन नहीं किया तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड करा रहा हूँ, वहाँ पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैं वहाँ पे उन जॉब्स का अपडेट देता रहता हूँ जो कि अक्सर यूट्यूब से छूट जाती है और यूट्यूब पे सारी जॉब्स का अपडेट देना पॉसिबल नहीं है मेरे भाई। तो आप अदर प्लेटफॉर्म जरूर से ज्वाइन करके रखिए, Telegram channel, WhatsApp group, LinkedIn, Instagram, Facebook के सारे प्लेटफॉर्म के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इवन मैंने कमेंट बॉक्स में पिन भी किया है, उस पर भी क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं डायरेक्टली। और अगर आपने हमारा जो दूसरा चैनल है जिसका नाम है कैरियर ब्लास्टर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट जरूर कर लेना। अगर कंटेंट पसंद आए उस चैनल का तो अपने उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना, कंजूसी मत करना। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने डायरेक्टली वो कैरियर वाला पेज ओपन कर लिया है। आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। जैसे उस लिंक पे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा टैब ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन आ रखा है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग का आपका यहाँ पे पोजीशन रहने वाला है। बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका अप्रेंटिसशिप रहेगा। अब मैं बहुत सारे बच्चे ऐसे कहते हैं कि सर अप्रेंटिसशिप करने का फ़ायदा है कि नहीं है। देखिए अगर आपको अभी जॉब नहीं मिल रहा, ठीक है, आपने कोशिश किया, ट्राई किया, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, नहीं मिल रहा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप अप्रेंटिसशिप की तरफ जा सकते हैं, ठीक है। अगर आप अप्रेंटिसशिप की तरफ जाएंगे तो आपका जो समय होगा वो बचत होगा, समय की बचत होगी, पहली बात। दूसरी बात, आपको यहाँ पे जो आपका गैप आएगा, कैरियर गैप, वो नहीं आ पाएगा, क्योंकि आप अगर कहीं पे इंटरव्यू देने जाएंगे तो वो पूछेगा इंटरव्यूअर, ठीक है, कि आपने एक साल क्या किया था। अगर आपने जॉब की तलाश करते रहे तो अप्रेंटिसशिप के लिए भी फॉर्म को अप्लाई ज़रूर करिए, ताकि वो आपके कैरियर में जो गैप आ रहा है उसको कैरियर में गैप होने से बचे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा का पूरा कंपनी का डिटेलिंग दे रखा है, जिसको आप अच्छे से रीड आउट कर लेना, ठीक है। एक साल की आपकी अप्रेंटिसशिप यहाँ पे आपकी रहने वाली है, जिसमें यहाँ पे बता रखा है। और यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में कि यहाँ पे जो आपका लोकेशन रहेगा वो दहेज का लोकेशन आपका यहाँ पे रहने वाला है। और यहाँ पे जब आपका सिलेक्शन होता है तो आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें भी दी जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट आपको यहाँ पे दिया जाएगा। स्टाइपेंड कितना मिलेगा उसके बारे में आपको बता देता हूँ। जो स्टाइपेंड आपको मिलेगा आठ हज़ार पचास रुपये पर मंथली आपको स्टाइपेंड दिया जाने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आपके यहाँ पे रहेगी। अब बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पे अप्लाई कौन कर सकता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगा। देखिए सबसे पहली बात आती है कि यहाँ पे आईटीआई वाले कैंडिडेट जिन्होंने आईटीआई किया है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका आईटीआई एनसीवीटी से हो या फिर एससीवीटी से हो तो भी यहाँ पे आपका चलेगा। रेगुलर बेसिस पे आपको यहाँ पे आईटीआई होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आपका 2019 के बाद का है, लाइक 2019, 20, 21 और 22 वाले कैंडिडेट को भी यहाँ पे आ, आ, मौका दिया गया है, तो 2022 वाले कैंडिडेट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एज क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं कि यहाँ पे जो आपका एज क्राइटेरिया है, मिनिमम आपका एज 18 साल होना चाहिए, मैक्सिमम आपका यहाँ पे 21 साल होना चाहिए। और जिन्होंने पहले यहाँ पे अप्रेंटिसशिप कर ली है तो यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते एक, ठीक है। और जिनको एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। आपको यहाँ पे एक रुपया भी पे नहीं करना, फ्री का ये फॉर्म आपका रहने वाला है। बात कर लेते हैं कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा। देखिए यहाँ पे जो आपका सबसे पहले जो आपका सिलेक्शन होगा वो आपके यहाँ पे मार्क्स के बेसिस पे होगा, ठीक है। The selection will be based on the performance in written test, ठीक है। आपका सबसे पहले यहाँ पे फॉर्म भरा जाएगा, उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा, देन फिर आपके यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू होगा, देन फिर आपका फाइनली आपका सिलेक्शन हो जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आपकी यहाँ पे कैंडिडेट जो यहाँ पे सिलेक्टेड होंगे उनकी मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी और 20% सीटें यहाँ पे रिजर्व है इन एरिया के लोगों के लिए, ठीक है। बाकी 80% सीटों पे यहाँ पे ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कहीं से भी बिलोंग करता है, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। Document required at the timing of joining, जब आपकी ज्वाइनिंग होगी तब आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, ये सब आपके डॉक्यूमेंट चाहिए। देखिए 10वीं का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे आपके पास होना चाहिए, आपके पास I T, I T I का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। आपके पास लेटेस्ट अपडेटेड रिज्यूम होना चाहिए। उसके बाद आपके पास यहाँ पे apprenticeship India dot G O V dot in पे आपने रजिस्ट्रेशन किया है, उसका आपके पास जो इनरोलमेंट नंबर है वो आपके पास यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि आपका अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको जो अप्लाई लास्ट डेट रहेगा तीस चार दो हज़ार बाईस से इसका लास्ट डेट रहने वाला है।
उससे पहले पहले आपको अप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे सारा एक चार्ट दे रखा है, उस चार्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे सारे डिसिप्लिन अप्लाई कर सकते हैं। Fitter, chemical plant, electric instrument, ठीक है, मैकेनिक, लेबोरेटरी, ये सारे जो भी है डिसिप्लिन वाले लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मशीन, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि अगर आपने आईटीआई किया है तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। टाइमिंग ऑफ जो आपका ट्रेनिंग रहेगा वो बारह महीने का रहेगा, मतलब कि एक साल का आपका ट्रेनिंग होने वाला है। टोटल नंबर ऑफ सीट को यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है। डायरेक्टली यहाँ पे साइड में लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करके आपको डायरेक्टली अप्लाई कर देना है। यहाँ पे जो आपका लोकेशन रहेगा वो आपका दहेज लोकेशन आपका यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। इसका लास्ट डेट भी यहाँ पे दे दिया है, तो अप्लाई जरूर कर देना। काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी आप सभी लोगों के लिए रहने वाली है। फीस इसका कुछ नहीं है, ठीक है। तो ऐसी अपॉर्चुनिटी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना, ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप डायरेक्टली अप्लाई कर पाओ। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड, एंड कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए मिला सके। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप डायरेक्टली वहाँ पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल वेरी बेस्ट, जय हिंद।